Evergreenmasala चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने जो बताने जा रही हूँ वह है दही बताने का बहुत ही सटीक और आसान तरीका, जिसे आप दो से तीन घंटे में अपने घर पे जमा सकते हैं। सर्दियों के दिनों में क्या होता है कि दही हमारा आसानी से नहीं जमता है, बहुत ही ज़्यादा टाइम लेने के बाद भी अच्छा मलाईदार और गाढ़ा दही नहीं जम पाता है। तो उसके लिए आज मैं बताने जा रही हूँ कि आप क्या कर सकते हैं। तो मैं आपको वीडियो की ओर ले चलती हूँ। वीडियो में ये देखिए, मैंने सबसे पहले क्या किया है, कुकर एक लिया है। कुकर को हमें गैस पर पाँच मिनट तक अच्छे से गर्म करना है। बहुत ही अच्छे से इसे गर्म कर लेना है कुकर को। जब हमारा कुकर अच्छे से गर्म हो जाएगा तब तक हम इसके लिए करते हैं। ये देखिए, मैंने दूध को उबाल करके अच्छे से मलाईदार मैंने दूध लिया है, फुल क्रीम जिसे दूध कहते हैं, उसे ले करके मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। और इसे इसे इतना ठंडा करना है कि अगर आप इसमें उंगली अपना डालेंगे तो उंगली उसके अंदर चला जाना चाहिए, आपको ज़्यादा जलन नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ये गर्म नहीं होना चाहिए। उंगली से आप जांच ले सकते हैं इसे कि दूध की क्वांटिटी किस तरह से कितना गर्म होना चाहिए। उतना गर्म रहने पे ही आप दूध जमा सकते हैं, नहीं तो दूध आपका नहीं जमेगा। उसके बाद आपको जिस भी बर्तन में दूध जमाना है उसमें इस तरह से जामन जो होता है दूध दही का, उसे आप अच्छे से लगा लीजिए। और फिर जो गर्म दूध है, ज़्यादा गर्म दूध ध्यान रखें नहीं डालना है, नॉर्मल जितना होता है आप उंगली डाल करके चेक कर सकते हैं। अगर आपका उंगली इसके अंदर चला जा रहा है तो आप उसी दूध का जाम दही जमा सकते हैं। तो इस तरह से जिस भी बर्तन में आपको करना है पहले जामन लगा ले, फिर उसमें आप दूध डाल करके उसे चम्मच से अच्छे से मिला लीजिए। मिलाने के बाद क्या आप इसको एक दूसरे में फेंट भी सकते हैं, दूसरे बर्तन में लेकर के एक बार उसमें और एक में, दो बार तीन बार इसे करिएगा तो जो जामुन है बहुत ही अच्छे से उसमें मिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से मिक्स हो चुका है मेरा जामुन दूध में। तो मैंने कुकर भी तो गर्म करके रखा है। अब करना क्या है, ये जो गर्म दूध मैंने इसमें जामुन मिक्स किया है इसे आप उस कुकर में अच्छे से रख दीजिए। ध्यान रखिए कुकर हमारा गर्म है तो आप किसी चिमटे की सहायता से या फिर किसी कपड़े की सहायता से पकड़ के रखें, नहीं तो आपके हाथ जल सकते हैं। इस तरह से मैंने कुकर में गर्म दूध को, जामुन वाले दूध को रख दिया है और फिर हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे।
कुकर का ढक्कन बंद करने के बाद आप इसे ऐसे जगह पे रख दीजिए और इसे ऊपर से आप किसी गर्म कपड़े से, जैसे टॉवल से, तौलिया से या फिर किसी कंबल वगैरह से इसे अच्छे से ढक करके ऐसे जगह पे रख दीजिए जहाँ पे इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे और ये गर्म रहे और इसको जो है दूध जमने के लिए इसे अच्छे से गर्मी मिलती रहे। तो ऐसे जगह पे रख करके हम इसे फिर दो घंटे के बाद चेक करेंगे। दो घंटे के बाद हम चेक करते हैं, देखते हैं कि क्या कंडीशन है इसका। बहुत ही अच्छे से निकालिए, हिलाना नहीं है ज़्यादा। कुकर का ढक्कन खोलिए आराम से, धीरे से। तो ये देखिए दही हमारा जमा है कि नहीं जमा है। तो ये देखिए हमारा दही बहुत ही अच्छे से जम चुका है। ये देखिए बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, बहुत ही अच्छे से जमा है। दो से तीन घंटे में हमारा दही जमकर बहुत ही अच्छे से तैयार है, गाढ़ा मलाईदार दही। इसको आप चेक कर लीजिए चम्मच की सहायता से निकाल करके। बहुत ही आ, सर्दियों में दही जमाने का प्रॉब्लम होता है, तो आप इस तरह से दही जमा सकते हैं अपने घर में। इंस्टेंट दही जमता है दो से तीन घंटे में। चम्मच से एक बार चेक कर लीजिए। तो ये देखिए हमारा बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा दही जमा है, मलाईदार दही जमा है और बहुत ही देखने में अच्छा भी लग रहा है और ये खाने में भी उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगा जितना कि आप रात भर छोड़ने पे दही जमता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको मेरा ये dahi jamane ka sahi tareeka पसंद आएगा। ऐसे ही और अच्छे अच्छे नए ट्रिक्स के साथ आप लोगों के साथ मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगी। और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। कमेंट में अपने अनुभव लिखिए। मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Take care, bye bye, thanks for watching.